इस भयंकर गर्मी में बिना तेल के कुछ हल्का फुल्का और healthy ट्राई करना चाहते हैं तो आज की रेसिपी आपके लिए है। आज हम मूंग की दाल से स्वादिष्ट और healthy नाश्ता बनाएँगे, वो भी बिना तेल, इनो और सोडा के, जिसे परोसेंगे एक मज़ेदार और टेस्टी चटनी के साथ। तो वीडियो को लास्ट तक फॉलो ज़रूर करें। हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है मेरे kitchen में। चलिए बनाते हैं मूंग की दाल से झटपट से बनने वाली ये healthy रेसिपी। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक कप मूंग की दाल लिया है। बिना छिलके वाली जो मूंग की दाल होती है, इसे हमें सबसे पहले अच्छे से धो लेना है। तो दो से तीन पानी हम इसे अच्छे से धो लेंगे ताकि जो भी इसमें गंदगी है वो निकल जाए। इसमें फिर से पानी डालेंगे और इसे हमें ढक के कम से कम डेढ़ से दो घंटे के लिए छोड़ देना है ताकि दाल अच्छे से फूल जाए। और अब हम एक लेंगे बाउल, इसमें डालेंगे आधा कप सूजी। सूजी मैंने बारीक वाली ली है और इसमें हम डालेंगे आधा कप थोड़ी सी खट्टी दही। इन दोनों को अच्छे से हमें मिला लेना है और इसे अच्छे से मिला के अभी हम इसे एक तरफ रखेंगे। और दाल को रखे हुए डेढ़ घंटा हो गया है। डेढ़ घंटे में दाल काफ़ी अच्छे से फूल जाता है। आप एक बार इसे चेक कर सकते हैं, काफ़ी अच्छे से हाथों से अगर क्रश कर रहे हैं तो ये टूटने लग रहा है। तो दाल अच्छे से फूल गया है। इसमें जो पानी है इसे हमें छान लेना है और बिना पानी डाले इस दाल को हमें पीस लेना है। तो दाल का सारा पानी छानेंगे और इसे मिक्सी के जार में डाल देंगे और इसमें साथ ही हम डाल देंगे दो हरी मिर्च और एक इंच अदरक का टुकड़ा जिसे मैंने बारीक काट के डाला है ताकि ये अच्छे से दाल के साथ पीस जाए और बिना पानी डाले इसे एकदम बारीक हमें पीस लेना है। तो पीसने के बाद इस दाल को हम जिसमें हमने सूजी और दही मिक्स करके रखा था उसी बाउल में इसे हम निकाल लेंगे। तो सारे दाल को मैंने यहाँ पे दो से तीन बार में पीस के रेडी कर लिया है और दाल को एकदम हमें बारीक पीसना है। और अब हम इसमें थोड़ी सी सब्जियाँ डालेंगे। तो मैंने यहाँ पे डाला है तीन चौथाई कप बारीक कटा हुआ प्याज और तीन चौथाई कप मैंने गाजर को घिस के लिया है। साथ में डाल देंगे दो से तीन चम्मच बारीक कटा हुआ हरा धनिया। इसमें सब्जियाँ आप अपनी पसंद की कम या ज़्यादा इसमें और भी सब्जियाँ ऐड कर सकते हैं। और एक टीस्पून हम इसमें नमक डालेंगे। सारे चीज़ों को हमें पहले अच्छे से मिला लेना है। उसके बाद इसे हमें दो मिनट तक अच्छे से फेंट लेना है। तो एक ही डायरेक्शन में इसे फेंटेंगे जिससे इसमें थोड़े से हवा के कण भर जाते हैं और जो हमारा नाश्ता है वो बिना इनो और बिना सोडा के ही एकदम सॉफ्ट बनता है। वैसे अगर आप इसको एक्स्ट्रा सॉफ्ट बनाना चाहते हैं तो आप इसमें आधा टीस्पून बेकिंग सोडा या इनो डाल सकते हैं, मगर आज हम इस नाश्ते को बिना सोडा और बिना इनो के बना रहे हैं। अभी हम इसको एक तरफ रखेंगे और अभी हम चटनी बनाएंगे। तो चटनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा हरा धनिया लिया है, एक चौथाई कप सूखा नारियल लेंगे और पाँच से छः हरी मिर्च और आधा टीस्पून जीरा, स्वाद के हिसाब से नमक, एक बड़ा चम्मच भुना हुआ चना और एक बड़ा चम्मच मैंने कच्ची मूंगफली ली है और एक चौथाई कप हम इसमें दही लेंगे। गुड़ का मैंने एक टुकड़ा लिया है, आप इसके जगह पे चीनी भी ले सकते हैं। थोड़ा सा अदरक और तीन से चार मैंने इसमें लहसुन लिया है और इन सब चीज़ों को हमें एक साथ अच्छे से पीस लेना है। तो इस चटनी में आप हरा धनिया के साथ थोड़ा सा पुदीना भी ऐड कर सकते हैं। और जो मूंगफली है मैंने बिना भुने हुए ही लिया है। सारे चीज़ों को देखिए मैंने यहाँ पे एक मिक्सी के जार में डाल दिया है और इसके साथ ही मैंने इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड किया है। और इस चटनी को मैंने यहाँ पे सूखे नारियल के साथ बनाया है, आप ताज़ा नारियल डाल के भी बना सकते हैं। अच्छे से पीस के मैंने इसे रेडी कर लिया है। अब एक तड़का लगाएंगे। इसके लिए पैन में एक से दो चम्मच हम तेल गरम करेंगे। एक टीस्पून हम इसमें राई डालेंगे। एक टीस्पून हम इसमें डाल देंगे उड़द की दाल और एक चौथाई टीस्पून मैंने इसमें हींग डाला है। साथ में डाल देंगे थोड़ा सा करी पत्ता, तो आठ से दस मैंने इसमें करी पत्ता डाला है और दो हम इसमें सूखी लाल मिर्च डाल देंगे और इन सब चीज़ों को पहले अच्छे से हमें भून लेना है। तो जब तक ये जो दाल है ना अच्छे से लाल ना दिखने लगे, ब्राउन कलर ना आ जाए, तब तक हमें इसे भून लेना है। फिर इसमें जो हमने चटनी पीस के रेडी की थी उसे डाल देना है। गैस का फ्लेम हम एकदम लो रखेंगे और दो मिनट तक इस तड़के के साथ चटनी को हमें अच्छे से मिक्स करना है। इस तरीके से तड़का का बहुत ही अच्छा सा चटनी में फ्लेवर आ जाता है और ये चटनी बहुत ही टेस्टी बनती है। आप इसे idli के साथ, डोसा के साथ या किसी और रेसिपी के साथ, किसी और नाश्ते के साथ भी परोस सकते हैं। तो दो मिनट तक इसे देखिए तड़के के साथ मैंने मिला लिया है। अब हम इसे गैस बंद करेंगे और इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। तो ये बहुत ही चटपटी और टेस्टी हमारी जो चटनी है बनके रेडी हो गई है। इस चटनी के साथ इस नाश्ते का स्वाद सौ गुना बढ़ जाता है। तो अभी हम इसको एक तरफ रखेंगे और दाल को भी अब एक बार और अच्छे से मिला लेंगे। और आप देख सकते हैं कि दाल में हमने जो सूजी मिलाई थी वो भी काफ़ी अच्छे से फूल गया है और ये जो बैटर है काफ़ी फ्लफी है। तो इसको, इस नाश्ते को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे छोटी कटोरियाँ लिया है। आप चाहें तो इसे idli का जो मोल्ड होता है उसमें भी बना सकते हैं, मगर आज हम इसे बिना किसी साँचा और बिना किसी मोल्ड के बना रहे हैं। तो यहाँ पे आप कोई भी छोटी कटोरी ले सकते हैं। हल्का सा इसे तेल लगा लेंगे ब्रश की मदद से या हाथों की मदद से। अब हम इसमें बैटर मिक्स डालेंगे। तो एक बड़ा चम्मच मैंने बैटर इसमें डाल दिया है। पूरा ऊपर तक नहीं भरेंगे क्योंकि जब ये नाश्ता, जब हम इसको कुक करेंगे तो थोड़ा ये ऊपर तक आता है, तो हल्का सा ऊपर से मैंने जगह छोड़ दिया है। अब मैंने यहाँ पे दूसरे तरफ कढ़ाई में पानी को गर्म होने के लिए रख दिया था। दो गिलास पानी को मैंने अच्छे से उबाल लिया है। अब इसमें एक कोई भी स्टैंड रख देंगे जिसके ऊपर हम इस थाली को रखेंगे और इसे हमें हाई फ्लेम में ही पकाना है। इसमें प्लेट रखने के बाद कढ़ाई को हमें अच्छे से ढक देना है और हाई फ्लेम में इसे आठ मिनट के लिए पका लेंगे। अगर इस नाश्ते को आप लो फ्लेम में पकाएंगे तो उतना ज़्यादा सॉफ्ट नहीं बनता है। और आठ मिनट के बाद आप एक टूथपिक डाल के चेक कर सकते हैं, बहुत ही ये आसानी से निकल रहा है, बिल्कुल इस पर चिपक नहीं रहा है। तो बस ये हमारा नाश्ता आठ मिनट में बन के रेडी हो गया है। गैस बंद करेंगे और इसे निकाल लेंगे। जब ये हल्का सा ठंडा हो जाएगा तब हम इसे इस मोल्ड से अलग करेंगे। बहुत ही आसानी से निकल जाता है और आप देख सकते हैं कि मतलब कितना सॉफ्ट और स्पंजी बना है। इसमें इनो सोडा वगैरह हमने कुछ भी नहीं डाला है, फिर भी एकदम सॉफ्ट और स्पंजी बनता है। तो जो दही थी वो थोड़ी सी खट्टी थी और मैंने इसे काफ़ी अच्छे से फेंट लिया था, इसके वजह से ये अंदर से एकदम सॉफ्ट और जालीदार बना है। तो ये मूंग की दाल और सब्जियों से प्रोटीन से भरपूर healthy और टेस्टी हल्का फुल्का नाश्ता बनके तैयार है, जो बिना इनो और सोडा के ही अंदर से एकदम सॉफ्ट और जालीदार बना है। और आज की इस चटनी के साथ तो इसका स्वाद सौ गुना बढ़ जाता है। तो बच्चों को टिफिन देना हो या नाश्ता या फिर लंच या डिनर में कुछ कम तेल का हल्का फुल्का खाना हो तो आप भी इसे एक बार जरूर ट्राई करें। रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्ते।